Welcome to next exam. आज है 12 सितंबर 2022 और 12 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में पैट्रियट डे कब मनाया गया है? तो अभी 11 सितंबर को पैट्रियट डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यूएसए में 2001 से 11 सितंबर के हमले में मारे गए लोगों की याद में हर साल ये पैट्रियट डे मनाया जाता है। अच्छा, अभी 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया था। 3 सितंबर को नेशनल स्काई स्क्रैपर डे और अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस मनाया गया। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया। 7 सितंबर को ब्राजील स्वतंत्रता दिवस और नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस मनाया गया। 8 सितंबर को विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस मनाया गया। विश्व फिजियोथेरेपी दिवस भी 8 सितंबर को मनाया गया और अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस भी 8 सितंबर को मनाया गया। 9 सितंबर को हिमालय दिवस मनाया गया। 9 सितंबर को ही विश्व इलेक्ट्रिक व्हीकल दिवस भी मनाया गया और 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया गया। तो सितंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में निक्षय 2.0 पोर्टल लॉन्च किया गया है, यह किस बीमारी से संबंधित है? तो निक्षय 2.0 पोर्टल ये टीबी से संबंधित है और इसे अभी हमारे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने टीबी मुक्त होने का टारगेट कब तक रखा है? 2025 तक। कब तक? 2025 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में सतत तटीय प्रबंधन पर राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो अभी अपने देश भारत में सतत तटीय प्रबंधन पर राष्ट्रीय सम्मेलन उड़ीसा के भुवनेश्वर में आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
अब उड़ीसा तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा उड़ीसा में है वेलर द्वीप और वेलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अच्छा अभी समुद्र तट की सुरक्षा के लिए उड़ीसा सरकार ने एनआईओटी के साथ समझौता किया। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया है। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया और कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण अभी उड़ीसा में किया गया। अच्छा उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। उड़ीसा के दो गाँव को अभी यूनेस्को ने सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। उनमें दो गाँव कौन से हैं? एक है नोलिया साही और दूसरा है वेंकट रायपुर। अच्छा उड़ीसा में लिंगराज टेंपल है, कोणार्क टेंपल है और जगन्नाथ टेंपल है। इतना आप उड़ीसा के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे बलूचिस्तान सरकार ने नसीराबाद ज़िले में पहली महिला उपायुक्त नियुक्त किया है? तो अभी आयशा जहरी को बलूचिस्तान सरकार ने नसीराबाद जिला के लिए पहली महिला उपायुक्त अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये बलूचिस्तान प्रशासन के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है जब किसी महिला को उपायुक्त के पद पर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कृष्णम राजू का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो कृष्णम राजू ये एक अभिनेता थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थे तेलुगु अभिनेता कृष्णम राजू और अभी इनका निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का पहला संस्कार केंद्र राजस्थान के किस ज़िले में खोला जाएगा? तो अभी राजस्थान के झुंझुनू ज़िले में विश्व का पहला संस्कार केंद्र खोला जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। झुंझुनू जिला मुख्यालय में खेवी शक्ति मंदिर परिसर में इसको खोला जाएगा। ध्यान रखना, ये विश्व का पहला संस्कार केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीयूष गोयल ने कहा US India strategic partnership forum को संबोधित किया है? तो हमारे केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं पीयूष गोयल। इन्होंने अभी लॉस एंजल्स में US India strategic partnership forum को संबोधित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने यूरोपीय देशों के लिए दो अरब डॉलर की सैन्य सहायता की घोषणा की है? तो अभी अमेरिका ने यूरोपीय देशों के लिए दो अरब डॉलर की सैन्य सहायता की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से जो यूरोपियन देशों पर इफेक्ट पड़ा है, उसी के लिए अमेरिका ने दो अरब डॉलर की सैन्य सहायता की घोषणा की है। अब अमेरिका, तो अमेरिका में एक दशक के बाद पोलियो का पहला मामला दर्ज किया गया था। अभी अमेरिका की सीनेट ने गन कंट्रोल विधेयक पारित किया है। आरती प्रभाकर को अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। भारत, इजरायल, यूएई और यूएस ने एक नया आई टू you to समूह बनाया है। अमेरिका में निर्मित सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर ने जापान के फुगाकू को पीछे छोड़ दिया है। अमेरिका की एथलीट हैं सिडनी मैकलॉघलिन, इन्होंने 400 मीटर बाधा दौड़ में विश्व रिकॉर्ड बनाया है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास, जिसमें से अभी वज्र प्रहार हिमाचल प्रदेश के बकलोह में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सिनेमैटिक टूरिज्म पॉलिसी का अनावरण किया है? तो अभी गुजरात के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र भाई पटेल ने सिनेमैटिक टूरिज्म पॉलिसी का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब गुजरात, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात की गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अभी गुजरात के मुख्यमंत्री ने इफ्को नैनो यूरिया छिड़काव योजना की शुरुआत की है। सब्सिडी के साथ सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला पहला राज्य गुजरात बना है। गुजरात पुलिस की एएफआईआर प्रणाली का उद्घाटन अभी गृह मंत्री अमित शाह ने किया। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 की मेजबानी गुजरात करेगा और स्टील स्लैंग से बनी भारत की पहली सड़क का उद्घाटन गुजरात के सूरत में हुआ है। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। गुजरात में सरदार सरोवर डैम है, नल सरोवर लेक है, थोल लेक है, कंकड़िया लेक है और खिजाड़िया लेक है। इतना आप गुजरात के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका के किस शहर में वायरस फैलने के कारण पोलियो पर आपातकाल की स्थिति घोषित कर दी गई है? तो अभी अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में पोलियो पर आपातकाल स्थिति घोषित की गई है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा लिखित पुस्तक forging metal Nripendra Rao and the Pennar story का विमोचन हुआ है? तो ये पुस्तक लिखी है पवन सी लाल ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
पवन से लाल, ये मुंबई के एक लेखक और पत्रकार हैं और इन्होंने ही अभी ये बुक लिखी है forging metal Nripendra Rao and the Pennar story. अच्छा, अभी royal air force and the first world war नामक पुस्तक स्टीफन वार्कर ने लिखी। अमित सिन्हा और जॉय भट्टाचार्य द्वारा लिखित पुस्तक do different the untold Dhoni नामक पुस्तक का अभी विमोचन किया गया। The journey of a nation 75 years of Indian economy, इस पुस्तक को अभी संजय बारू ने लिखा है। तो ये अभी रिसेंट बुक लॉन्च हुई है, ये भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने किस राज्य के लिए नई तटीय क्षेत्र प्रबंधन योजना को मंजूरी दी? तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने अभी कर्नाटक के लिए नई तटीय क्षेत्र प्रबंधन योजना को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बैंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए एसा आउटरीच के साथ समझौता किया है। एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए डेडिकेटेड ब्रांच अभी कर्नाटक के बेंगलुरु में खोली है। कर्नाटक सरकार ने खिलाड़ियों को दो प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है। गाय गोद लेने के लिए पुण्य कोटि दत्तू योजना को शुरू करने वाला पहला राज्य कर्नाटक बना है। और स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ अभी कर्नाटक में हुआ है। अच्छा, कर्नाटक के दो डांस फेमस हैं, एक है यक्षगण और दूसरा है डोलू कुनीता। कर्नाटक का एक गांव है मट्टूर गांव, ये इकलौता ऐसा गांव है जहां बोलचाल की भाषा में संस्कृत बोली जाती है। अच्छा, कर्नाटक में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क, ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दो दिवसीय केंद्र राज्य विज्ञान कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया? तो अभी प्रधानमंत्री मोदी ने अहमदाबाद में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दो दिवसीय केंद्र राज्य विज्ञान कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फॉर्च्यून इंडिया रिच लिस्ट 2022 में भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो अभी Gautam Adani Fortune India rich list 2022 में भारत के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये इंडिया में पहले नंबर पे हैं और पूरी दुनिया में तीसरे नंबर पे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में भारत के सबसे पूर्वी सैन्य गैरिसन का नाम जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया? तो अभी अरुणाचल प्रदेश के किबिथू जिले में भारत के सबसे पूर्वी सैन्य गैरिसन का नाम जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश की गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. अभी अरुणाचल प्रदेश में कुंड लोहित नदी पर भगवान परशुराम की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। अप्रैल 2022 में जीएसटी राजस्व संग्रह वृद्धि में अरुणाचल प्रदेश टॉप पर रहा था और होलोंगी में अभी ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा अरुणाचल प्रदेश को मिलेगा। तो अरुणाचल प्रदेश से रिलेटेड इतना आप याद रखिए। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में जारी संयुक्त राष्ट्र के मानव विकास सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? तो अभी स्विट्जरलैंड संयुक्त राष्ट्र के मानव विकास सूचकांक में टॉप पर रहा, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने कहाँ संयुक्त अभ्यास गगन स्ट्राइक शुरू किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.